नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग फ्रेंस आज में आप लोगों क्लिब एक्तम यूनीक सा डिजाइन लेकर आई हो बिल्कुल अलग आज तक सायद आपनी किसी भी चैनल पर नहीं देखा होगा तो फ्रेंस देखिए कितने चुट चुटी से सैल्फ से कितने अच्छे हमारा बनाया है तो चलिए यहां पर मैं पहले आपको थोड़ा सा बैक साइड से दिखा देती हूं यह देखे और छोटी सी बुनाई है ज्यादा मतलब बड़ी भी बुनाई नहीं है किसी भी प्रोजेट पर आपको बहुत सूट करेगी तो फ्रेंस अगर आप हमारी चैनल किस तरीके से बनाया गया है प्रेंसे बनाने के लिए हमें यहां पर चार फंदों और चार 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 और दो यानी यहां पर हमने केबल चौदा फंदी लिए हैं फोर के मल्टिपल में 12 और दो आज स्टिच तो देखिए फिर्स्ट रो बना रहे हैं सीधी तरफ सॉरी फिर्स्ट रो नहीं हमें उल्टी तरफ से ये पैटर्न बनाना है तो इसलिए इस रो को हम सारी सीधा बुनते रुए कंपलेट कर लेते हैं क्योंकि हाँ ये पैटर्न हमारा जो है वो उल्टी साइड से बनीगा तो मैंने यहाँ पर ये कंपलेट कर लिये हैं 14 फंदे 14 फंदे में सीधे बुनते रुए कंपलेट करने हैं आप हम रॉंग साइड आ गए हैं, यहां से हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा, पोर रोली पीड पैटर्न है फ्रेंज, तो दीखिए, एज इस्टेच उतारने के बाद में, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, दागा आगे पीछे करते हुए हमें यह उल्टे सीधे फंदे बना लेने हैं, इस रो में हमें सिर्फ उल्टे सीधे फंदे बनाने हैं, कि उल्टे सुधे बंदे बनाते हुए यह हमने 14 फंदे कंप्लीट कर लिए हैं कि आप देखिए दूसरी स्लाइस सीधी तरफ से पहला फंदा मैंने उतार लिया आप चैन तो बना सकते हैं धागा अपनी और करेंगे उल्टा फंदा एक धागा पीछे करेंगे यह मैं एज स्टिच के बाद से रिपीट पैटर्न स्टार्ट कर रहे हूं एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा यह देखे हमने चार फंदे अपने बना लिया उल्टा सीधा करते हुए आप देखे यहां पर हमें क्या करना है धागे को अपनी और करेंगे और इन तीन फंदों को हम वापस से नीडल पर लेकर चले जाएंगे यह देखे इस तरीके से तीन फंदे वापस लेकर आ गए आप देखे इनको तीनों को धागे को पीछे करके इनको तीनों को फिर से में लेकर आ गए और यह जो हमने बाधा है इसे थूड़ा सा धीला ही रखना है हमें टाइट नहीं करना है उल्टा फंदा बना लिया फिर देखे एक दागा पनी और दो धागा पीछी तीन धागा पनी और करेंगे और इन तीन फंदों को वापस से नीडल पर लेकर जाएंगे दागा पनी और करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे एक दागा पीछे तीन अब यहां से हम इन तीन फंदों को पांदे के तीन फंदे हमें पांदे और एक फंदा हमारा ऐसी रहेगा यह दिखे एक पूरा राउंड हमें इसमें लगाना है और डीला ही रखना है मतलब एक तरीके से सिर्फ हमें पैटरन बनानी के लिए कर रहें हिला ही थोड़ा से रखिए यह दिखिए थार्ड रूप पैटरन की दिखे जो फंदा इसमें पहले जैसे दिख रहा है वैसे ही बनाना है उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा पनी ओर एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक बना सीधा दागापनी और, एक फंदा उल्टा, इसी तरीके से हमें यह एपनी रॉंग रॉ, थार्ड रॉ जो है, हमारी रिपीट का लेनी है, रॉंग रूप, थाड रूप, चौदा पंदी हमें, होर के माल्टीपल में पंदेट आकर सिर्फ दो पंदें हमें आज स्टिच के लिए लेने हैं, थाड रूप, अब फोर्थ रूप दिखेंगे, पहला फंदा मैंने उतार लिया, आप चाहें तो बना सकते हैं, धागा अपनी और करेंगे, जो फंदा जैसा है, वैसा ही सुरू से एंड तक हमारा रहेगा, जो फंदा जैसा आप देख रहा है, तीन फंदे बन गए, अब इसे मैं ऐसे ही घुमा देती हैं, अब यह हमारे फंदे चेंच होंगे, एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा धागा प्मियोर, एक फंदा उल्टा धागा पीछे, एक फंदा सीधा धागा प्मियोर करेंगे, और यह तीन फंदे सीधे सीधा उल्टा सीधा, सीधा उल्टा सीधा आपका चलिएगा, पैटर्न जो जब भी आप पंदे बादेंगे, सीधा उल्टा सीधा, तीन फंदे इस तरीक से, उल्टा सीधा उल्टा नहीं बादेंगे, सीधा उल्टा सीधा, इस तरीक से अगर आप हमेरी चैनल से जुड़ा कोई सुझाप देना चाहते हैं तो प्लीज आप दे सकते हैं और आपको पैटर्न कैसा लगा वो भी में कमेंट बॉक्स में जरूर बताए यह दिखिए ओल्टा सीधा ओल्टा सु फ्रेंज मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में फॉर्थ रोह ये ही फॉर्थ रोह आप एक से चार तक एक बन टू-फॉर करते रहेंगे तो आपने जैसा कि starting pattern देखा वैसा बन जाएगा मिलती हूं next video में तक तक के लिए नमस्कार अपना धियान रखिए